हेलो फ्रेंट्स दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा कि कई बार जब लड़कों की लाइफ में कोई लड़की दस्तक देती है और उनकी गर्फ्रेंट्स बन जाती है तो अक्सर लड़के के हाव भाव पूरे तरीके से चेंज हो जाते हैं चले आज जानते हैं इसी चीज के बारे में कि गर्फ्रेंट बनने के बार लड़के किस तरीके से चेंज होते हैं दोस्तों यह आपके ही किसी ग्रूप मेंबर की कहानी हो सकती है मानगी जिए कि आपका दोस्त आपके साथ सबसे ज्यादा समय बिताता था फिर चाहे वो बढ़हाई हो या फिर घूमने जाना हो कोई मुवी देखने जाना ही हो या फिर मम्मी के मंगाय हुए सामान को लेने मार्केट जाना हो हर चीज के लिए वो सबसे पहले आपको ही पूछता था लेकिन अगर अब उसकी लाइफ में गर्फरेंड आ गई है तो वो आपको पूछना ही छोड़ देंगे उनके पास आपके लिए समय काफी कम हो जाएगा और इसी के साथ साथ गर्फरेंड के लिए समय काफी बढ़ जाएगा वो हमेशा फोन पर चिपके रहेंगे या तो चैटिंग में या फिर कॉल पर ताकि वो अपनी गर्फरेंड को और समझ सके और उनके साथ ज्यादा से ज्यादा बात कर सके आपने एकसर देखा होगा जब भी किसी लड़की के लाइफ में कोई लड़की नहीं होती है तो वो लड़कियों की रिस्पेक्ट शायर नहीं कर पाते हैं लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर लड़कों की लाइफ में कोई लड़की आ जाती है तो वो महिलाओं की इस्ज़त करना काफी हद तर सीख जाते हैं फिर चाहें वो उनकी गर्फरेंड हो उनकी वाइफ हो या फिर कोई और अन्य महिला हो अच्छे तरीके से महिलाओं का सम्मान करना भी भी सीख जाते हैं उनको अपनी जिम्मेदारियों का एहसास होता है और किस तरीके से उन्हें अपने कामों को पूरा करना है ये भी उन्हें काफी अच्छे तरीके से पता होता है तो दोस्तों देखा आपने किस तरीके से गर्फरेंड मिनने के बाद लड़के चेंज हो जाते हैं मेरी ब्यूटी और हैलसे डिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए